हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए नया वीडियो लेके आया हूँ, casting welding techniques. TIG welding है ये। इसमें हम निकल का फीलर वायर यूज़ करते हैं, 75% निकल। आप जो देख रहे हो वो casting welding है और उसमें क्रैक जनरेट हुआ है। अब ये क्रैक को कैसे हम अवॉइड कर सकते हैं, ये मैं आपको आज बताऊंगा वीडियो के अंदर। आप देख रहे हो जो सर्कल किया है वो सारी क्रैक जनरेट हुई है और वो वेल्डिंग के अंदर नहीं जनरेट हुई है, ये HAZ में जनरेट हुई है, मतलब हीट अफेक्टेड जोन उसमें जनरेट हुई है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे वो रिमूव करते हैं। वेल्डिंग के बाद, वेल्डिंग करने के बाद जैसे ही आप एक लाइन वेल्ड कर लेते हो, उसके बाद ब्रास की हैमर लेके आपको उसको पिनिंग करना है। जैसे हम हल्के हाथों से हमको ये हैमर से जॉब के आजू-बाजू उसको टैप करना है। टैप करने से क्या होगा कि उसका जो स्ट्रेस होता है, जो कास्टिंग का जो स्ट्रेस होता है वेल्डिंग करने के बाद, वो स्ट्रेस रिलीव होता है और उसकी वजह से वो क्रैक जनरेट नहीं होने देता। ऐसे ही आप ब्रास की हैमर लेके उसको टैप कर सकते हो और उसको आजू-बाजू में टैप करना है। वेल्डिंग होता है उस वो लाइन के आजू-बाजू में आपको टैप करना है। उसकी वजह से हम ये क्रैक जनरेट नहीं होने देंगे, ये स्ट्रेस रिलीव हो रहा है। वरना क्या होगा कि वो वेल्डिंग को पकड़ के रखेगा, वो मेटल को पकड़ के रखेगा और HAZ में क्रैक जनरेट करेगा। आप देख सकते हो पिनिंग कैसे कर रहे हैं। ये पिनिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जब भी आप कास्टिंग का वेल्ड कर रहे हो, कोई भी मेटल का वेल्ड कर रहे हो, ये एसएस कास्टिंग है, आपको ये पिनिंग करना ही करना है। बहुत ज़ोर से नहीं करना है, हल्के हाथों से टैप करना है, मगर आपको ये पिनिंग करना है, कंपलसरी है ये। इसकी वजह से क्या होगा कि क्रैक जनरेट नहीं होगा और अच्छा वेल्ड रहेगा, स्ट्रेंथ उसकी रहेगी। वरना कास्टिंग में क्रैक आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। और नॉर्मल हमको प्री हीट करना ही करना है। उसको ऐसे कहते हैं कि कास्टिंग में हीट नहीं करना है, मगर कास्टिंग को हल्का प्री हीट करना है, मॉइस्चर उसका उड़ा देना है, उसके बाद ही वेल्डिंग करना है। वेल्डिंग करने के बाद हल्का पोस्ट हीट भी करना है। उसकी वजह से ये होगा कि वो क्रैक जनरेट नहीं होने देगा। और इसमें जो फिलर वायर यूज़ होता है वो बहुत ही महंगा होता है। आप देख सकते हो 40,000 का फिलर वायर है, 5 K G, F W N I C R dash three. इसमें 75% निकल है। उससे वेल्डिंग का स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा आता है, बहुत ही अच्छा स्ट्रेंथ आता है। इससे सस्ता भी यूज़ कर सकते हैं, मगर ये जॉब थोड़ा महंगा है, इसके लिए हमने ये ऑर्डर किया था स्पेशली। 40,000 का फिलर वायर आता है ये। So thank you so much for watching this video. और भी अच्छे और नए वीडियोस मैं लाता रहूँगा, आपको सिखाता रहूँगा। जितना भी मैं जानता हूँ आपको मैं सिखाऊँगा, बताऊँगा।
और नए नए जॉब के साथ नए नए मशीन के साथ मैं वीडियो लेके आता रहूँगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए, तभी आपको ये नए नए वीडियोस और आइडियाज़ मिल सकेंगे। मैं जितना भी हो सके उतने अच्छे वीडियोस और अच्छे नॉलेज वाले वीडियोस लेके आता रहूँगा। Thank you so much for watching this video.